This ain't over. You know that.
तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? आई होप आप अच्छे होंगे। जैसा कि आप जानते हैं, मैं हमेशा आपके लिए वीडियो लेकर के आता रहता हूं। तो ऐसे ही वीडियो एक और लेकर के मैं आया हूं। तो मैं फ्रेंड बताना चाहूँगा कि मैं आपको विद प्रैक्टिकल बहुत जल्द देने वाला हूं, पर ये वीडियो जो है ये अपडेट के रूप में एक वीडियो है। मैं एक अपडेट डाल रहा हूँ सैमसंग एफ आर पी के ऊपर। जैसा कि आप जानते हैं कि सैमसंग की एफ आर पी थोड़ी टफ होती है, या तो कुछ लोग इसको बाईपास कर लेते हैं, ज़्यादातर बाईपास ही करते हैं फ्रेंड्स। मैं आपको बता दूं तो मैं ये सैमसंग की एफ आर पी बाई जो टूल है, जो उसे आप हमें सैमसंग एफ आर पी आप गूगल अकाउंट रिमूव कर सकते हैं, उसके लिए मैंने अपडेट लेकर के आया है। तो अपडेट को अगर आपको अच्छा लगेगा तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बट मैं एक दो दिन के अंदर ही मैं बता रहा हूँ फ्रेंड्स, इसका विद प्रैक्टिकल वीडियो डालने वाला हूँ और विद प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। पर अभी भी मैं प्रैक्टिकल तौर से करके दिखाऊंगा कि आ, क्योंकि मेरे पास जो भी है मैं उसको बताऊंगा। मेरे पास एक सैमसंग का फ़ोन भी है फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं सैमसंग का एक फ़ोन भी है। अगर वो फ़ोन कनेक्ट हो रहा है तो एफ आर पी भी रिमूव होगा ही होगा। तो मैं यहाँ पे प्रैक्टिकल आपको एक अपडेट देने वाला हूँ, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, तब जाके आपको प्रॉपर समझ में आएगा। मैं यहाँ पे उसको इंस्टॉलेशंस कैसे उसको आ, क्या करते हैं, सारी चीज़ें मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो ये वीडियो अपडेट के लिए है। अगर इस टूल के बारे में आपको पता है तो प्लीज़ कमेंट करके ये ना बोलें कि हमें पता है या मैं पहले से जानता हूँ। तो मैं ये वीडियो किसी एक के लिए नहीं बनाता हूँ। तो मैं फ्रेंड्स से कहना चाहूँगा फ्रेंड्स कि आपको अगर पता है तो आप वीडियो को हमारे स्किप्स कर सकते हैं, बट आपको मैं जो भी वीडियो डालता हूँ तो आप कमेंट सेक्शन में कहते हैं ये तो पता है। तो अगर आपको पता है तो मैं पहले ही बोलता हूँ कि आप वीडियो को स्किप कर सकते हैं। बाकी आपको नहीं पता है तो आप वीडियो को लास्ट तक देखेंगे। मैं एज अ फ्रेशर, मैं अपने स्टूडेंट और अपने सब्सक्राइबर के लिए वीडियो बनाते रहता हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके अपडेट के बारे में सारा चीज़ आपको डिटेल करने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपको क्रोम एक खोल लेना है फ्रेंड्स। क्रोम खोलने के बाद आपको मैं बताना चाहूँगा, यहाँ पे क्रोम खोलने के बाद यहाँ पे आपको सैमसंग हब लिखना है, क्योंकि मैं स्टार्टअप से बता रहा हूँ सारी चीज़ें, क्योंकि इंट्रो वीडियो है और प्रैक्टिकल वीडियो बहुत जल्द मिल जाएगी आपको। तो यहाँ पे हमें लिखना है सैम हब, यहाँ पे आपको लिखना है Sam hub friends. Sam hub आपको लिखना है। तो पहले ही वाली साइड में आपको जाना है, सैम हब डॉट नेट आपको जाना है। यहाँ पे सैम हब डॉट नेट में आपको जाना है। तो ये एक एप्लीकेशन, ये एक ऐप है इनका, और देखते हैं ये टूल है। और चलिए बस जैसे खुल जाता है मैं आपको सारा वीडियो कैसे इसको लॉगिन करना है सारा प्रोसेस मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। तो इसको हम कर देंगे क्लोज। ये आपका वो बताता है कि आपको कैसे वीडियो को फॉलो करना है, क्या करना है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे इंट्रो कराते रहते हैं। तो आप देख सकते हैं ये हमारा ये टूल खुल चुका है। ये सैम हब, जो कि मैं एक अपडेट आपको दे रहा हूँ सैम हब के बारे में। ये एफ आर पी के लिए जैसा देख सकते हैं unlock F R P one credit, मतलब आपका एक एफ आर पी के लिए एक क्रेडिट यहाँ पे लगने वाला है। ये सारे मॉडल जो यहाँ पे सपोर्टेड है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। मैं सारा चीज़ यहाँ पे करके दिखाने वाला हूँ। तो फटाक से जैसे ही आपको यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है फ्रेंड्स, तो मैं सारा चीज़ जल्दी जल्दी थोड़ी सी करने की कोशिश करूँगा।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अनलॉक अकाउंट और direct F R P Samsung unlock M I ये वगैरह वगैरह सारी चीज़ें हैं। तो आपको यहाँ पे डाउनलोड पे जाना है और मैं यहाँ पे इसको डाउनलोड कर ले रहा हूँ। इसका जो पासवर्ड है, मैं पासवर्ड इसका बताना चाहूँगा फ्रेंड्स। पासवर्ड का सिक्स टाइम जीरो है, जैसा कि यहाँ पे लिखा भी हुआ है पासवर्ड सिक्स टाइम जीरो। तो हम इसे सो इन कर लेते हैं सो फोल्डर, और इसे हम कर लेते हैं एक्सट्रैक्ट, एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं एक्सट्रैक्ट टू, और उसके बाद सिक्स टाइम जीरो दबा देना है, इसे कर देना है ओके। तो ये हमारी स्टैक हो जाएगी फाइल फ्रेंड। स्टैक होने के बाद ये हमारा जो टूल है ये ओपन हो जाएगा। ये देखिए, देख सकते हैं ये हमारा टूल बहुत ही ईजिली तरीके से ओपन हो चुका है फ्रेंड्स। तो जब ये टूल हमारा ओपन हो जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे रजिस्टर्ड। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स रजिस्टर्ड नाउ पे आप क्लिक करेंगे। मैंने ऑलरेडी यहाँ पे रजिस्टर्ड कर दिया है, तो मैं एक बार आपको ये भी दिखा देता हूँ। तो आप जैसे रजिस्टर्ड पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे आकर के अपना यूज़र नेम और अपना ईमेल आईडी प्रॉपर और यहाँ पे एक पासवर्ड जनरेट कर सकते हैं। इससे आप साइन अप कर देंगे, जिससे आप जब भी कभी क्रेडिट लेंगे, जिस भी सेलर से आप क्रेडिट लेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो पर मैंने यहाँ पे आपको यहाँ पे फिर से दिखा दूंगा सारी चीज़ें। तो यहाँ पे आप यहाँ पे जा करके आप रजिस्टर्ड कर सकते हैं, रजिस्टर्ड कर सकते हैं फ्रेंड। जैसे कि मैंने रजिस्टर्ड कर लिया है तो मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड और डाल देता हूँ। ये मैंने यूज़र आईडी बनाई है और ये मैं पासवर्ड डाल देता हूँ और यहाँ पे कर देते हैं लॉगिन। लॉगिन कर दिया, हमारा यहाँ पे लॉगिन हो चुका है फ्रेंड्स। और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे भी लॉगिन हो गया है, लेटेस्ट यहाँ पे भी हो चुका है। मतलब जो टूल है ये अभी वन पॉइंट वर्जन वन चल रहा है, अभी वन पॉइंट वन चल रहा है। और इसके बाद आपको करना क्या है, सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। डायरेक्ट यहाँ पे अनलॉक का ऑप्शन है, आप इसको लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के लिए मैं फिर से यहाँ पे आऊँगा, आप यहाँ पे लॉगिन कर लेंगे तो लॉगिन हो जाएगा। तो एक बार मैं लॉगिन इस साइट पे भी कर लेता हूँ अपना फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं लॉगिन कर लेता हूँ। आप यहाँ से भी जा करके डायरेक्टली यहाँ पे रजिस्टर्ड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ। यहाँ पे अपना हमने वो डाल दिया और यहाँ पे अपना पासवर्ड डाल देना है। इसमें आपको ये पता चलेगा साइट से कि फ्रेंड्स इस टूल से जो ये टूल था, मैं यहाँ पे इसको सेव कर देता हूँ। देख सकते हैं ये दुर्गेश हमारे ये क्रेडिट आ चुका है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी कोई भी क्रेडिट मेरे पास नहीं है फ्रेंड्स। आपको एक एफआरपी हटाना है तो एक क्रेडिट आपको देना होगा यहाँ पे, बट यहाँ पे आपको कोई भी क्रेडिट अभी नहीं है मेरे पास। तो जैसे ही हमारे पास एक क्रेडिट आ जाता है फ्रेंड्स, मैं आपको सारी चीज़ें एक प्रैक्टिकल वीडियो देने वाला हूँ। बहुत जल्द मेरे पास क्रेडिट अभी आ जाएगा, मैंने ऑर्डर नाउ पे कर दिया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सारे डिटेल। जैसे आप लॉगिन करेंगे तो दो तीन टैब आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा खुल जाएगी। तो मैं यहाँ पे दो तीन टैब के बारे में भी आपको बताना चाहूंगा। तो यहाँ पे आपका डिस्ट्रीब्यूटर है, रिसेलर है, जहां से आप क्रेडिट को परचेज कर सकते हैं। यहाँ पे आप डाउनलोड पे जाएंगे तो आप अपना टूल का सेटअप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे जॉब हिस्ट्री है, मतलब कि आप जो भी आपने काम किया हुआ है, कितने एफआरपी आपने काम किया हुआ है, यहाँ से जाकर के आप एफआरपी रिमूव कर सकते हैं। यहाँ से आप जाने के बाद अपनी क्रेडिट हिस्ट्री को चेक कर सकते हैं कि आपके पास कितनी क्रेडिट थी, कितनी नहीं थी। मैं इसलिए बता रहा हूँ लॉगिन करके क्योंकि इस टूल में आप कोई भी क्रेडिट आप नहीं जान सकते हैं। तो मैं अभी एक इसका चेक करके दिखाऊंगा कि ये काम कर भी रहा है कि नहीं कर रहा है फ्रेंड्स, क्योंकि अगर ये हमारा रीड इन्फो हो जाएगा, क्योंकि हमें अनलॉक करने के लिए क्रेडिट चाहिए, पर रीड इन्फो के लिए हमें कोई भी क्रेडिट नहीं चाहिए फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो अगर ये फ्रेंड्स रीड इन्फो होता है तो मतलब हमारा ये फ़ोन भी कनेक्ट होगा, और नहीं होता है तो मतलब हमारा ये क्रेडिट भी किसी काम का नहीं है। तो चलिए हम इसको अभी मिनिमाइज करते हैं और इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे डाटाबेस है। डाटाबेस में जाने के बाद यहाँ पे सपोर्ट मॉडल, सपोर्ट मॉडल में आप जाने के बाद आप देख सकते हैं काफ़ी सारे मॉडल यहाँ पे सपोर्टेड हैं, जो कि आप इन मॉडल पे जा करके प्रॉपर आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा मॉडल यहाँ पे सपोर्टेड है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे नहीं, जो भी लेटेस्ट फ़ोन है यहाँ पे लेटेस्ट फ़ोन ही सपोर्ट है। आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए। और नेक्स्ट करेंगे तो आपको और भी काफ़ी सारे मॉडल देखने को मिल जाएंगे फ्रेंड्स। तो मैं आपको यहाँ पे सारे मॉडल आप तो देख ही सकते हैं, जो कि मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ और सारी चीज़ें आप देख सकते हैं प्रॉपर। अगर आपको सर्च भी करना है तो आप सर्च करके भी मॉडल को सर्च कर सकते हैं। जैसे कि मैं एक मॉडल को सर्च करना चाहूँगा एम दो सौ पाँच एफ, एस एम एम दो सौ पाँच एफ, इसको करते हैं फाइंड। और ये सर्च में तो अभी नहीं आ रहा है फ़िलहाल, तो इसको हम हटाते हैं एस एम को और इसको करते हैं सर्च। यहाँ पे नहीं आ रहा है तो मॉडल प्रॉपर यहाँ पे डालना होगा जो भी है। तो सपोर्ट मॉडल फिर से मैं आता हूँ। तो मैं फ्रेंड ऐसे ही एक मॉडल को सर्च कर रहा था, बाकी आप यहाँ से मॉडल को सर्च कर सकते हैं। किसी भी मॉडल को आप यहाँ पे सर्च करने के बाद यहाँ पे आप अपना क्रेडिट यहाँ से भी आप ले सकते हैं। डाउनलोड नाउ पे क्लिक करेंगे, सारी चीज़ें आपको क्रेडिट लेना होगा और क्रेडिट लेने के बाद ही ये टैब आपको काम करेगा। तो सेकंड है यहाँ पे आपको रिसेलर के लिस्ट मिल जाएगी कि आप इन जगहों से ये आप अपना क्रेडिट परचेज कर सकते हो। सेकंड मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा, यहाँ पे आपका है रिसेलर, फिर यहाँ पे डाउनलोड, जो कि आप अपना सेटअप को यहाँ से बहुत ही ईजिली तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, आप यहाँ से बहुत ही ईजी तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद आता है हमारा जॉब हिस्ट्री कि हम कितने अभी हमने कोई भी काम यहाँ पे नहीं किया हुआ है, तो इसलिए यहाँ पे कोई भी क्रेडिट और यहाँ पे कुछ भी लॉग शो नहीं कर रहा है। उसके बाद हम क्रेडिट की बात करते हैं तो ऑर्डर हिस्ट्री, अभी हमने कोई भी ऑर्डर प्लेस नहीं किया हुआ है, तो जैसे ही हम यहाँ पे ऑर्डर प्लेस कर देंगे तो ये हो जाएगा। तो ये तो हो गया साइट का इन्फॉर्मेशन। अब बाकी आपको जो भी समझ में नहीं आया होगा तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं आपको वहाँ पे डिटेल जरूर दूंगा। तो चलिए मैं इसको कर देता हूँ मिनिमाइज। अब मैं थोड़ा सा टूल के बारे में एक प्रैक्टिकल आपको बता देता हूँ। तो इसमें करना क्या है फ्रेंड्स, आपको क्या क्या करना होता है सारी चीज़ें मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, फ़ोन को आपको ऑन कंडीशन में लगाना है। इसमें आपका सैमसंग का ड्राइवर होना चाहिए, सैमसंग का ड्राइवर होना चाहिए। यहाँ पे देखिए मैंने ऑन कंडीशन में यहाँ पे फ़ोन हमारा ऑन है। अब फ़ोन को हमने डायरेक्टली लगा देना है। सैमसंग के ड्राइवर आप में होना चाहिए, सैमसंग के ड्राइवर होंगे तो यहाँ पे आपका कॉम शो कर जाएगा। तो आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पे कॉम शो कर दिया है फ्रेंड।
जैसा कि आप देख सकते हैं सैमसंग जे एट नीचे भी लिख करके आ गया, ये हमारा कॉम शो कर दिया है। तो हम इसका करते हैं सिंपली रीड इन्फो फ्रेंड। देख सकते हैं कॉम हमारा हो चुका है। अब रीडिंग डिवाइस इन्फो, तो देख सकते हैं फ्रेंड हमारा यहाँ पे 110% रीड इन्फो कर चुका है। अगर यहाँ पे क्रेडिट नहीं है, नहीं तो यहाँ पे भी ये इजिली एफ आर पी इसकी अनलॉक हो जाती। जैसे ही क्रेडिट आ जाती है, अगर अभी एक दो घंटे के अंदर क्रेडिट आ जाती है तो मैं अभी जस्ट इसकी वीडियो जस्ट बना दूंगा। बाकी ये मेरा अपडेट वीडियो था, मैं फ्रेंड फिर से कह रहा हूँ, बार बार कह रहा हूँ कि मेरा अपडेट वीडियो था, क्योंकि मैं आपको एक अपडेट देना चाहता था सैमसंग एफ आर पी के बारे में। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे रीड इन्फो आ गया, हमारा यहाँ पे सैमसंग का मॉडल आ गया, और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारे बाइनरी आ गई और सारी चीजें यहाँ पे आ चुका है फ्रेंड्स। और एक बार फिर से अनलॉक भी कर लेते हैं, क्योंकि अनलॉक तो नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि फ्रेंड्स देखिए मैं प्रैक्टिकल तौर से ही कर रहा हूँ, क्योंकि फोन हमारा कनेक्ट हो रहा है। जैसे यहाँ पे क्रेडिट होगा फ्रेंड, वैसे ही इजीली तरीके से ये अनलॉक कर देगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। लाइव आपके सामने मैं कर रहा हूँ रीडिंग लॉक स्टेटस, अभी स्टेटस को चेक कर रहा है यहाँ पे, तो हम वेट करते हैं। तो यहाँ पे कोई भी क्रेडिट नहीं है फ्रेंड, इसलिए यहाँ पे ये आ, इसको अनलॉक नहीं करेगा, क्योंकि मैंने डाटा केबल से लगाया हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा वही जे एट फोन है और सारा इन्फॉर्मेशन अगर आ रहा है तो जैसे यहाँ पे क्रेडिट होगा वैसे ही आपका फ़ोन बहुत ही ईजी तरीके से अनलॉक हो जाएगा। तो मैं बहुत जल्द एक वीडियो आपको दूंगा और विद प्रैक्टिकल। तो अगर ये वीडियो आपको अपडेट अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही ना भूलें। अगर कोई भी आपको डाउट है तो कमेंट करके जरूर बताइए कि हमें इस चीज़ में डाउट है। अगर ये अपडेट आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को स्मार्ट टेलीकॉम को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, जिससे हमारे नए Notification आपको तुरंत मिले। Thank you so much, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।